गूड आप्टरनून स्टुडेंट्स मैं सुमन यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज में आपका स्वागत करती हूँ आज हम इस वीडियो में जुनागड अभी लेक के बारे में जानकरी प्राप्त करेंगे तो देखेगा जुनागड अभी लेक किसके द्वारा लिखवाया गया इसका क्या महत्वा है इसे हमें क्या जानकरी मिलती है इन्ही सब बातों के बारे में हम इस वीडियो में धन करेंगे लेकिन पहले आप लोगों से हमारी ये रिक्वेस्ट है कि आप हमारी यूट्यूब चैनल इंडिया ओल्डेज को सब्सक्राइब करें लाइक करें, सेर करें, बेल लाइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेस्न मिलें और आपके फ्रेंड्स तक भी हमारी इत्यास समधिन मैतों जो टोपिक हम पढ़ाते हैं वो पहुंच सकें आता है, आप लोगों से हमारी बार बार रिक्वेस्ट है कि आप हमारे वीडियो को लाइक करें, सेर करें, ठिक है? तो चलिए पढ़ते हैं जुनागड अभी लेक रूद्रदामन का गिरनार शिलालेक पस्चिमी चत्रप नरेज रूद्रदामन द्वारा लिखवाया गया शिलालेक है, यह शिलालेक गिरनार परवतों पर है जो जुनागड के निकट इस्तित है यह शिलालेक सक्सामत 72 अर्थाथ 150-151 इस्तित का है, सक्सासक रूद्रदामन का है इस सिलालेक में महाचत्रप रूद्रदामन द्वारा सुद्रसन जील की मरमत आदी वीवरण है शुरू में इस जील का निर्मान चंद्र गुप्त मोर्य के अधिकारी पुशे गुप्त वैशे ने करवाया था और सुद्रसन जील के बारे में हमने अलग से एक वीडियो पहले आपको दिखाया था बाद में असोग के सासन में इसमें और सुधार के आगया यवन राजा तुसस से ने इस जील से नहर निकलवाई ये जील उर्जेत अर्थात गिरनार में उर्जेत पाड़ी से निकले सुवण सिक्ता और पाल सिनी जण्णों के पानी को जमा करके बनाई गी थी 150-151 इसवी से थोड़ा पहले उर्जेत पाड़ी के सुवर्ण सिक्ता पाल सिनी और दूसरे जड़नों में बाट के कारण तटबंदों में दरार पड़ गई और सुदरसन जील समाप्थ हो गई बाद को फिर से बनाने का काम राजा रुदरदामन के पल्लव मंत्री सुविसाक ने किया सुविसाक की नियुकती सुवर्ण और सोराष्टर प्रांतों का सासन चलाने के लिए की गई थी सिलालेक से कई बातों की जानकारी सामने आती है जील के पाने का उप्योग राजा तुसास से द्वारा खुदवाई गई नहरों से सिंचाई के लिए होता था चार स्ताब्दी बाद उसकी मरमत एक पल्लव या पल्लव सामंद ने करवाई दोनों ही काम विदेशियों ने किये इस तरह ये सिलालेक एवल बांध ही नहीं जील का भी एक रिकोर्ड है इससे पदा चलता है कि इससा पूरा चोतिस ताब्दी में भी लोग बांध जील और सिंचाई परनाली का निर्मान जानते थे तीन सो साल बाद मर्मत आदी का काम पूरा होने पर 455-56 इस्वी में सुदरसन जील भारी बरसात के कान फी तूट कई और 456 इस्वी में चकर पालित के आदेश पर इस विशाल दरार की मर्मत करके तटबंदों को दो महिने में दुरूस्त किया गया समराट इसकंद गुपत जो 455-56 इस्वी तक सासक था के काल के जुनागट के एक सिलालेक से पता चलता है कि चकर पालित ने सुदरसन जील के तटबंद की मर्मत करवाई थी यह अबिलेक सेंस्क्रेट भासा में लिखा गया पहला व्रहद और विस्तरित अबिलेक है इस अबिलेक में सक सासक रुद्दर दामन की उपलब्दियों का वर्णान है इस अबिलेक के अनुसा रुद्दर दामन ने साथ वाहन सासक वसिष्टी पुल्लुमावी को प्राज करवाया और असोग के समय योन राज तुसास से ने इस जील की मरमत करवाई रूदर दामन के समय उसके अधिकारी सुविसाक ने इस जील की पुनह मरमत करवाई पता चलता है कि रूदर दामन ने जील की मरमत करवाने के लिए अपनी परजा से बेगार अर्थात विस्टी पहली बार बेगार अभिलेक के साक्से जुनागड है इसी में बेगार शब्द का उलेक पहली बार हुआ है ठीक है मैं तो पुन तत थे रुद्दर दामन का जुनागड अभिलेक जो 150 इस्वी का है संस्कृत बासा में पहला रह दिया विस्त्रित अभिलेक है यह अभिलेक सो रुदर्दामन ने सातवान सासक वस्षिष्टी पुत्र पुलुमाव को प्राजित किया तथा अपनी पुत्री से विवाहे करवाया। बेगार अभिलेक के साख से जुनागड अभिलेक है बेगार शब्द का उलेक भी पहली बार हुआ है। तो इस वीडियो को अंतक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही हम और भी वीडियो आपको दिखाएंगे तो बने रहें यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज पे।